हेलो ट्रेडर्स, मेरा नाम है शुभम और स्वागत करूंगा आप सभी का हमारे चैनल shubh kadam में। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके साथ में तीन ऐसे स्टॉक शेयर करने वाला हूं जिसमें बहुत ही अच्छी Swing Trading की अपॉर्चुनिटीज बन रही है और मैं यहां पर नेक्स्ट वीक में इन स्टॉक्स में स्विंग ट्रेड लेने का ट्राई करने वाला हूं, प्लान करने वाला हूं। तो पूरी analysis आपके साथ शेयर करने वाला हूं, इसी वजह से ये वीडियो पूरा देखिएगा। सिर्फ स्टॉक का नाम देख के मंडे को जाके बाय नहीं करना है, पूरा analysis समझना है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे ब्रेकआउट स्टॉक है, मतलब अभी तक ब्रेकआउट नहीं हुआ है, नेक्स्ट वीक में हमें यहाँ पर से ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। इसी वजह से अगर आप ये स्ट्रक्चर समझोगे तो आपको यहाँ पर से बहुत सारी लर्निंग मिलने वाली है। इसी वजह से इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। और तीन सेक्टर के यहाँ पर मैंने स्टॉक सिलेक्ट किए, मतलब तीन स्टॉक है और वो अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स के, और तीनों भी सेक्टर्स अपने ब्रेकआउट लेवल पर है। एक है फाइनेंस सेक्टर का, दूसरा IT sector का और तीसरा मेटल सेक्टर का स्टॉक है। इसी वजह से बहुत ही अच्छा वीडियो है, हम वीडियो को डायरेक्टली यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो कि मन्नापुरम फाइनेंस, ये सबसे पहला स्टॉक यहाँ पर मैंने सिलेक्ट किया है। अभी ये 109 पे ट्रेड कर रहा है। पूरा analysis अगर हम इसके बात करेंगे, अगर हम वीकली टाइम फ्रेम देखेंगे, ये इस स्टॉक का वीकली टाइम फ्रेम है और प्राइस यहाँ पर एक अपने इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन सपोर्ट पे आ चुका है। अगर आप देखोगे प्राइस इस वाले ट्रेंड लाइन पे बहुत बार सपोर्ट लिया है और ऑब्वियसली ये यहाँ पर से एक बहुत ही अच्छी बुल रैली दिखाता है। जब भी प्राइस यहाँ पर टच हो रहा है, यहाँ पर से बुल रैली दिखाता है। बट इस बार भी अगर आप देखोगे तो प्राइस ने यहाँ पर टच किया, एक बुल रैली दिखी, देन अगेन रिट्रेसमेंट आया और प्राइस अभी यहाँ पर ट्रेड कर रहा है, ठीक है ना। और अगर हम ये थोड़ा सा पैटर्न देखेंगे तो प्राइस यहाँ पर बहुत ही इंटरेस्टिंग एक कप एंड हैंडल पैटर्न बना रहा है। अगर आपको पता होगा कप एंड हैंडल पैटर्न एक रिवर्सल पैटर्न होता है। अगर प्राइस यहाँ पर से गिर रही है और एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे जाके कप एंड हैंडल पैटर्न बनता है और अगर यहाँ पर से ब्रेकआउट होता है तो ऑब्वियसली यहाँ पर से हम एक बहुत ही अच्छी बुल रैली एक्सपेक्ट कर सकते हैं। uh, मैं आपको रेजिस्टेंस बताना चाहूंगा 110 का। अगर 110 का लेवल डेली टाइम फ्रेम में अच्छे वॉल्यूम के साथ में ब्रेक होता है तो मैं यहाँ पर एंट्री करने वाला हूँ। ऑब्वियसली जब भी एंट्री करूंगा Telegram पे मैं अपडेट करूंगा with proper stop loss and target, but ये स्ट्रक्चर आपको समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर से अगर ब्रेकआउट मिलता है तो हम यहाँ पर से ट्रेड ले सकते हैं। अगर हम यहाँ पर से थोड़ा सा वॉल्यूम के बारे में बात करेंगे तो आप देख सकते हो कि जो लास्ट वीक की कैंडल है यहाँ पर बहुत ही अच्छा वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। अगर इसी तरीके से वॉल्यूम कंटिन्यू होता है और एक बहुत ही अच्छी ग्रीन कैंडल के साथ में हमें ब्रेकआउट दिखता है तो ऑब्वियसली नेक्स्ट वीक में हमारे लिए यहाँ पर बहुत ही अच्छा लॉन्ग का ट्रेड बन सकता है। मैं आपको एक बार यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम में भी दिखा देता हूँ। प्राइस एग्जैक्टली 110 से रिजेक्ट होकर नीचे गिर रहा है, इसी वजह से इस लेवल का ब्रेकआउट होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर ब्रेकआउट हो जाता है अच्छे वॉल्यूम के साथ में, देन ऑब्वियसली मैं यहाँ पर ट्रेड लेने वाला हूँ। अभी नेक्स्ट जो स्टॉक है वो है टीसीएस। आपको पता होगा कि निफ्टी IT के स्टॉक्स अभी रिवर्सल ले रहे हैं क्योंकि हमें यहाँ पर स्ट्रेंथ दिख रही है डाउ जोन्स में, नास्डैक में, और उसी वजह से हमारे IT stock जो है वो भी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं यहाँ पर। अगर आप देखोगे तो यहाँ पर प्राइस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फिबोनाची एक्सटेंशन के लेवल पर है। तो सबसे पहले अगर मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँ तो प्राइस ने एक बहुत ही अच्छा इंपल्स मूव लिया, देन प्राइस यहाँ पर से रिट्रेसमेंट ले रहा है। बट रिट्रेसमेंट एक जो इंपॉर्टेंट लेवल्स होते हैं 0.5, 0.618 यहाँ तक प्राइस नहीं आई है, बट यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट फिबोनाची एक्सटेंशन का लेवल है। अभी वो लेवल किस तरीके से फाइंड किया वो इंपॉर्टेंट है। अगर आप देखोगे तो प्राइस ने एक यहाँ पर न्यू हाई लगाने का ट्राई किया था, बट प्राइस ने नीचे आके अपने प्रीवियस स्विंग लो को यहाँ पर से ब्रेकडाउन कर दिया और यहाँ पर डाउन साइड में प्राइस एक्सटेंड हुआ। इसी वजह से मैं क्या करूंगा, फिबोनाची एक्सटेंशन का यहाँ पर टूल लूंगा और सिंपल यहाँ पर प्रीवियस स्विंग को बॉटम से लेके टॉप तक लगा दूंगा। आप यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरीके से, और ये लेवल्स बहुत ही अच्छे से काम कर रहे हैं। अगर आप देखोगे अभी प्राइस 1.618 पर दो बार सपोर्ट ले चुका है और यहाँ पर सपोर्ट लेके प्राइस बहुत ही अच्छा डब्ल्यू पैटर्न बना रहा है। अभी आप यहाँ पर रिस्क के हिसाब से आप ट्रेड ले सकते हो, तो मैं आपको सिंपली सजेस्ट करूंगा कि ये जो प्रीवियस स्विंग हाई है ये अगर प्राइस यहाँ पर से ब्रेकआउट करता है तो इस लेवल के ऊपर एक बहुत ही हायर प्रोबेबिलिटी ट्रेड बन सकता है स्विंग ट्रेड। बट यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन भी है, मैं आपके साथ में एक ट्रेंड लाइन भी शेयर करना चाहता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस हर बार इस ट्रेंड लाइन पे रेजिस्टेंस ले रहा है और नीचे गिर रहा है। अभी भी प्राइस इस वाले ट्रेंड लाइन के आसपास जा चुका है। अगर ये ट्रेंड लाइन का यहाँ पर से ब्रेकआउट होता है, रिटेस्ट होता है, तो हम यहाँ पर भी बहुत ही अच्छा हायर प्रोबेबिलिटी लॉन्ग का ट्रेड ले सकते हैं। आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस रिस्क के हिसाब से जा सकते हैं, क्योंकि अगर ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होता है, रिटेस्ट होता है, तो हो सकता है कि प्राइस प्रीवियस स्विंग हाई पे रिजेक्ट हो और नीचे आके हमारा स्टॉप लॉस हिट करे। इसी वजह से ये हायर प्रोबेबिलिटी ट्रेड होगा। अगर आपको अर्ली एंट्री चाहिए, अगर आपके पास बहुत ज्यादा कन्विक्शन है, तो आप इस ट्रेंड लाइन पे भी एंटर कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गया हमारा सेकंड स्टॉक टीसीएस जो कि आईटी सेक्टर का आता है। और थर्ड जो स्टॉक है वो है सेल, ये हमारा मेटल सेक्टर से आता है। और मेटल सेक्टर अगर हम बात करें, मेटल सेक्टर अच्छे से ऊपर भी बढ़ रहा है और सेल अपने इंपॉर्टेंट फिबोनाची रिट्रेसमेंट के लेवल पे आ चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये वीकली टाइम फ्रेम है और अगर हम इसे एकदम बॉटम से लेकर टॉप तक फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लगाएंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि 0.618 प्राइस ने यहाँ पर सपोर्ट लिया और ये लेवल्स बहुत ही अच्छे से काम कर रहे हैं। आप 0.382 देख सकते हो, प्राइस ने यहाँ पर सपोर्ट लेके एक बुल रैली दिखाई थी। अगेन 0.5 देख सकते हो, प्राइस ने यहाँ पर सपोर्ट लेके और एक बुल रैली दिखाई थी और अभी भी प्राइस 0.618 पे सपोर्ट ले रहा है और बुल रैली हो चुकी है, बट प्राइस अपने इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस पे पहुंच चुका है। अगर आप देखोगे, एक बात यहाँ पर ऑब्जर्व करोगे तो प्राइस जब भी यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है, बुल रैली दिखा रहा है, तो वो बुल रैली एंड कहाँ पर हो रही है, इस वाले ट्रेंड लाइन पे हो रही है। इसी वजह से अभी प्राइस अपने 0.5 एंड इस ट्रेंड लाइन के बीच में फंसा हुआ है। मतलब यहाँ पर कॉन्फ्लुएंस हम कह सकते हैं, एक ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस और हमारा 0.5 का रेजिस्टेंस अभी यहाँ पर क्लस्टर बना रहे। अगर वो क्लस्टर प्राइस यहाँ पर से ब्रेकआउट करने में सक्सेसफुल हो जाता है देन श्योरली यहाँ पर से एक बहुत ही अच्छा मूवमेंट हमें इन स्टॉक में देखने को मिल सकता है। सिमिलरली अगर यहाँ पर कोई रिजेक्शन पैटर्न बनता है तो जिस तरीके से प्राइस ने प्रीवियसली ट्रेंड लाइन से गिरा था सेम गिरावट हमें यहाँ पर से देखने को मिल सकती है। तो मैं दोनों साइड के लिए यहाँ पर एक्टिव रहूंगा। प्रीवियस दो स्टॉक मैंने सिर्फ बाइंग के लिए बताए, बट ये स्टॉक यहाँ पर सेलिंग के लिए और बाइंग के लिए दोनों के लिए भी हो सकता है। सिर्फ डेली टाइम फ्रेम में हमें यहाँ पर प्राइस एक्शन को ऑब्जर्व करना है। अगर ये रेजिस्टेंस है, ये भी एक ट्रेंड लाइन है, ये भी आप मार्क करके रख लीजिए, ये हमारी प्राइमरी ट्रेंड लाइन है। अगर प्राइस इसको ब्रेकआउट कर देता है तो कोई भी पुल बैक देखकर हम लॉन्ग के ट्रेड्स लेने ही वाले। बट अगर हमें फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम में या फिर वन आवर के टाइम फ्रेम में यहाँ पर कोई रिजेक्शन दिखता है तो हम यहाँ पर से सेलिंग के भी ट्रेड्स ले सकते हैं, क्योंकि हम इसे कंटिन्यू करेंगे। प्राइस नीचे आ रहा है, रिट्रेसमेंट ले रहा है, नीचे आ रहा है, रिट्रेसमेंट ले रहा है, तो रिट्रेसमेंट पे हम शॉर्ट करने का ट्राई करेंगे। तो इतना सिंपल यहाँ पर लॉन्ग का भी सेटअप बन रहा है और सेलिंग का भी सेटअप बन रहा है, ठीक है। तो ये है मेरे तीन स्टॉक्स। होप आपको ये पूरी analysis समझ में आ गई होगी। बहुत ही सिंपल स्टॉक्स है और सिंपल वॉल्यूम का analysis करके और यहाँ पर ट्रेंड लाइन और फिबोनाची के लेवल्स फाइंड करके हमने यहाँ पर ये स्टॉक्स फाइंड किए। अच्छा प्राइस एक्शन बन रहा है, बट फिर भी मैं बताना चाहूंगा कि सिर्फ मैं बोल रहा हूं इस वजह से बाय मत कीजिएगा। आपकी स्टडी, आपका analysis होना इंपॉर्टेंट है। आप भी इन स्टॉक्स को थोड़ा सा स्टडी कीजिए। अगर आपकी analysis मेरे analysis से मैच कर रही है तो जरूर आप यहाँ पर पोजीशन बना सकते हैं, ठीक है। तो आपको ये वीडियो से कुछ ना कुछ तो अगर सीखने को मिला है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ ट्रेडिंग के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.